हे गाइस, सो आज हम Programmers के लिए Laptops आपको रेकमेंड करने वाले हैं। तो अगर आपका बजट है पच्चीस हज़ार से लेके अस्सी हज़ार के बीच में और आपको एक अच्छा Laptop देख रहे हो अपने प्रोग्रामिंग वर्क के लिए, तो ये Laptops आपको मैं रेकमेंड करने वाला हूँ हर बजट में। तो अगर आप web development, app development करते हो या फिर Python programming, JavaScript, React, Angular JS या फिर Android Studio जैसे सॉफ्टवेयर यूज़ करते हो तो ये वीडियो आपके लिए है। सबसे पहले मैं Under 30000 वाले Laptops की बात करूंगा। यहाँ पे मुझे सिर्फ एक Laptop पसंद आया जो कि है Acer 114। इसमें आपको Ryzen 3 3250U देखने को मिलता है जो कि बिगिनर लेवल के लिए बहुत ही अच्छा है। उसके साथ आपको एट जी बी रैम और two fifty six G B S S D देखने को मिलती है। ये Laptop अराउंड 26,990 में मिल रहा है जो कि बहुत ही अच्छी वैल्यू देता है। ये Laptop आपके बेसिक प्रोग्रामिंग नीड्स आराम से पूरे कर देगा। तो अगर आप 30,000 के थोड़ा ऊपर जाओगे ना तो यहाँ पे एक Laptop आता है Acer Extensa। ये एक 15 इंच का Laptop है जो कि आता है I three N three zero five के साथ। इसमें भी आपको eight G B RAM with two fifty six G B S S D देखने को मिलता है जो कि आपको 32,000 में मिल रहा है। और अगर आप बजट थोड़ा इंक्रीज कर सकते हो, बेटर प्रोसेसर आपको चाहिए, तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा Honor Magic Book 15। ये Laptop अराउंड 36,000 में मिल रहा है, बहुत ही अच्छी वैल्यू देता है। इसमें आपको देखने को मिलता है Ryzen 5 5500U जो कि काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर है। इसी के साथ साथ एक और अच्छा पावर वाला Laptop है वो है Lenovo V15 जो कि आता है आई थ्री ट्वेल्व जनरेशन के साथ, जो कि काफ़ी बढ़िया सी पी यू है। इसमें आपको स्टोरेज भी है वो पाँच सौ बारह जी बी की मिलती है जो कि थोड़ी बेटर है पिछले Laptop से। सो गाइस, स्टोरेज सिलेक्ट करने से पहले आपको ध्यान रखना है कि एस एस डी हो। पहले से आपको हार्ड डिस्क में वन टेराबाइट का स्टोरेज मिलता है, बट उससे बेटर है कि आप two fifty six G B का एस एस डी लो जो कि काफ़ी फास्ट चलेगा और आपको कभी भी दिक्कत नहीं होगी। ये है कि स्टोरेज में आपको थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, बट मेरे हिसाब से Programmers को उतनी ज़्यादा स्टोरेज की ज़रूरत नहीं पड़ती है। So now let's talk about budget around fifty thousand rupees. Here I will recommend M S I Modern 15 जो कि नया Laptop है और काफ़ी बढ़िया Laptop है, जिसमें आपको Ryzen 5 7530U देखने को मिलता है जो कि एक नया प्रोसेसर है and it comes with sixteen G B of RAM. अगर आप Android Studio में काफ़ी ज़्यादा सिमुलेशन करते हो तो ये बहुत ही अच्छा रहेगा आपके लिए। करंटली ये Laptop आपके प्रोग्रामिंग की सारी नीड कंप्लीट कर सकता है। इसके ऊपर के जो भी Laptops होंगे वो थोड़े लग्जरी हो जाएंगे। Next laptop in the list is HP 15S which also comes with sixteen G B of RAM और इसका जो प्रोसेसर है वो मिलता है आपको Ryzen 5 5500U। So guys, अगर आपका बजट जो है 50,000 के अराउंड है ना तो मैं रेकमेंड करूंगा आप at least sixteen G B of RAM लें, स्पेशली आप एक अगर एंड्रॉइड डेवलपर हो तो। और HP 15S के सिमिलर स्पेक्स पे आपको मिल जाएगा Honor Magic Book 14 और इसका जो बजट है वो HP 15S से भी काफी कम है। Now let's talk about budget under 60,000 rupees. Here I will recommend HP 14S। एक कॉम्पैक्ट Laptop है, मतलब अगर आपको बहुत ज़्यादा कॉम्पैक्ट Laptops पसंद है, आपको ट्रैवलिंग वगैरह करते हो तो काफ़ी हैंडी हो जाता है। इसमें आपको आई फाइव ट्वेल्व जनरेशन का सी पी यू देखने को मिलता है जो कि काफ़ी पावरफुल सी पी यू है। उसी के साथ साथ आपको सिक्सटीन जी बी ऑफ रैम भी देखने को मिलता है। Let's talk about budget under 70,000 rupees. Here I will recommend again M S I Modern 15 which comes with i five thirteen gen processor. ये भी काफ़ी बढ़िया Laptop है अगर आपका बजट अराउंड 62,000 का है तो। और अगर आपको परफॉर्मेंस थोड़ी और अच्छी चाहिए तो इसका आई सेवन ट्वेल्व जनरेशन का भी वेरिएंट आता है 64,000 में, वो भी आप कंसिडर कर सकते हो। और अगर आपको एक ग्रेट बिल्ड क्वालिटी वाला Laptop चाहिए जो कि स्लीक भी हो काफ़ी, तो यहाँ मैं आपको रिकमेंड करूँगा एच पी पवेलियन एरो ये आता है Ryzen five seven thousand series के साथ। ये एक सुपर कॉम्पैक्ट 13.3 इंच का लैपटॉप है, मतलब बहुत ही ज़्यादा हैंडी होगा। तो आप अगर एक कॉम्पैक्ट लाइट वेट लैपटॉप चाहते हैं तो मैं इसे आपको सजेस्ट करता हूँ। इसका जो वेट है वो सिर्फ 970 ग्राम्स है, तो आप सोच सकते हो कितना हल्का लैपटॉप है ये। ये लैपटॉप आपको अराउंड 68,000 का देखने को मिल जाता है। इसके ऊपर के बजट की बात करूँ तो आप मैकबुक एयर एम वन भी ले सकते हो, वो भी काफ़ी अच्छा कॉम्पैक्ट लैपटॉप हो जाएगा आपके लिए, उसकी स्क्रीन भी छोटी है। और अगर आपका बजट का कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप 15 इंच वाला भी मैकबुक एयर कंसिडर कर सकते हो, which comes with M two chip. But make sure आप सिक्सटीन जी बी रैम वाले मैकबुक्स लें अगर आप रिसोर्स हैवी टास्क करते हो तो। बेसिक प्रोग्रामिंग के लिए eight G B would be enough, but sixteen G B रहेगा तो आपको बेनिफिट मिलेगा कॉम्प्लेक्स वर्क में। तो आप सोचोगे कि हैवी वर्कलोड मतलब क्या, लाइक Android studio में आपको रियल टाइम सिमुलेशन करना पड़ता है, उसमें आपका ऐप है वो कॉम्प्लेक्स है तो शायद आपके रिसोर्सेज ज़्यादा ले सकता है। वैसे ही आप भी कोई सॉफ्टवेयर ऐसा यूज़ करते हो सिमिलर टू दैट, तो भी आपको उसमें sixteen G B of RAM consider करना चाहिए। तो आई होप ये वीडियो के जरिए आपको लैपटॉप सिलेक्ट करने में हेल्प हुआ होगा। जो भी लैपटॉप मैंने बोले उनकी एग्जैक्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप चेक कर सकते हो। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ताकि वो भी एक करेक्ट लैपटॉप ले सके फॉर प्रोग्रामिंग। और अगर आप एक वीडियो एडिटर हो, एडिटिंग के लिए लैपटॉप देख रहे हो, उसके लिए मैंने अभी रिसेंटली वीडियो बनाया है तो आप चेक कर सकते हैं, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और आई बटन में मिल जाएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।